Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे joint entrance examination main exam का online form जो कि फ्रेंड्स सेशन टू के लिए जारी किया गया है। इसके लिए आप ऑनलाइन कैसे आवेदन कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फॉर्म अप्लाई करने से पहले इसका जो इन्फॉर्मेशन वाउचर है वो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर आप इसे रीड आउट कर सकते हैं और अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात करते हैं अब इसके फॉर्म अप्लाई के लिए। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले एक नोट सेक्शन मिलता है जो कैंडिडेट ने अप्लाई या सक्सेसफुली पेड की है एग्जाम फीस जो कि JEE Main 2024 सेशन वन के लिए। उनको फ्रेंड्स अगर JEE Main 2024 Session 2 के लिए अपेयर होना है तो उनको लॉगिन करना होगा आपके previous application number and password के साथ जो कि आपको सेशन वन में मिला है। और आपको फ्रेंड्स यहाँ पर चूज करना है paper, medium of exam, state of eligibility, इसके अलावा सिटीज़ फॉर सेशन टू, आपकी क्वालिफिकेशन और pay the exam fee by clicking on the application tab जो कि फ्रेंड्स लेफ्ट पैनल पर आपको अवेलेबल है। अगर आपने पहले आवेदन नहीं किया है तो आपको फ्रेश फॉर्म को यहाँ पर अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए लॉगिन सेक्शन भी आपको मिल जाता है। अगर आप पहले से रजिस्टर है तो अपने एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और एक कैप्चा कोड डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। और अगर फ्रेंड्स आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्टर here का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है। आप न्यू कैंडिडेट के तौर पर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप न्यू कैंडिडेट रजिस्टर here पर क्लिक करेंगे। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उस कंडीशन में आपको इन्फॉर्मेशन बॉल जो बुलेटिन है यहाँ पर मिल जाता है। फीस जो आपकी लगने वाली है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद आप नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए और उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर डिक्लेरेशन करना है। डिक्लेरेशन करने के बाद क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए मल्टीपल ऑप्शंस हैं। जैसे आपके पास डिजी लॉकर अकाउंट है तो आप डिजी लॉकर अकाउंट से यहाँ पर जो है अपने लॉगिन और आइडेंटिफाई कर सकते हैं आपकी डिटेल्स को। अगर आपके पास डिजी लॉकर नहीं है तो आप इसे यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे। अगर आपके पास academic bank of credits ID मतलब एबीसी आईडी है तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और नहीं है तो आप इस ऑप्शन से सेलेक्ट करके दोबारा से इसे जनरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स डिजी लॉकर से और आपका एबीसी आईडी से कैसे आप यहां पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इसका एक वीडियो मैंने पहले जो JEE Main 2024 सेशन वन था उसमें मैंने आपको बनाकर बताया था कैसे आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद आपका यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है पैन कार्ड का। अगर आपके पास पासपोर्ट है तो पासपोर्ट दीजिए, पैन कार्ड है तो पैन कार्ड दीजिए, आपके पास आधार कार्ड नंबर है तो आप आधार कार्ड नंबर से यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। और आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करने के बाद क्लिक here to proceed पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि आप अपना जो आधार कार्ड है वो अपने फ्रेंड्स एग्जाम सेंटर पर फ्रेंड्स आप इसे ऑथेंटिकेट करने के लिए आप यहाँ पर तैयार हैं। आप अपना आधार कार्ड नंबर देंगे और क्लिक here to proceed पर क्लिक कर देंगे। अब आपके पास फ्रेंड्स यहाँ पर आधार कार्ड जो है यहाँ पर।
अवेलेबल है पर आप उसे ऑथेंटिकेट नहीं करवाना चाहते हैं, उस कंडीशन में आपको कोई भी वैलिड गवर्नमेंट आईडी लेके जानी होगी। और आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो उस कंडीशन में आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और आपके पास इनमें से जो भी आईडी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप डिजी लॉकर के माध्यम से या एबीसी आईडी के माध्यम से रजिस्ट्रेशन नहीं करना चाहते हैं तो आप इनमें से कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा देखिए आपका नाम, तो आपका पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका मदर नेम देना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपकी डेट ऑफ बर्थ का है, तो डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है। आईडी टाइप में फ्रेंड्स कोई भी आईडी प्रूफ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर लीजिए, इसमें आपको एनी अदर का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी आप PAN card, passport, ration card कोई भी सेलेक्ट करके उस आईडी का नंबर आप दे सकते हैं। इसके बाद सिंपली आपका एड्रेस ऑप्शन है, तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं आपके एड्रेस में वो आपको देना है। आपकी लोकल्टी क्या है, लोकल्टी क्या है तो स्थानांतरण में फ्रेंड्स आप चाहें तो अपने गांव का नाम, आपके फ्रेंड्स यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर लिस्ट मिलती है कंट्री की, आपको कंट्री सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और आपको आपका पिन कोड नंबर यहाँ पर देना होगा। इसके बाद है मोबाइल नंबर, तो कंट्री कोड सेलेक्ट कीजिए, आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर दीजिए। मोबाइल नंबर को यहाँ पर वेरीफाई कीजिए। आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक करेंगे, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। इसके बाद पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपके number, upper case, special character सब आपके होना ज़रूरी है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर सैंपल के तौर पर बात करें तो आपको यहाँ पर देखिए मैं पासवर्ड लिखकर शो कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर अपर केस यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मैंने सैंपल आपको यहाँ पर शो किया है, ऐसा ही पासवर्ड आपको बनाना है। बस ये ध्यान रखिएगा जो भी गाइडलाइन आपको दी गई है ये सब आपको उस पासवर्ड में फॉलो करनी होगी। इसके बाद आप उस पासवर्ड को यहाँ पर कन्फर्म करेंगे। कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ से ले सकते हैं और सिक्योरिटी क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद यहां से डाटा को सबमिट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है रजिस्ट्रेशन प्रीव्यू का। तो आपको अगर लगता है कोई भी गलती हो गई है तो देखिए एडिट आप यहां से कर सकते हैं। आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, आपने अपना नाम, आपका फादर नेम, मदर नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका एड्रेस और इसके अलावा आपका मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी बिल्कुल आपने सही से यहाँ पर एंटर की है। उसके बाद ही आप यहाँ से एग्री करेंगे और सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब आपके पास ओटीपी आती है तो आपको वो ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका आएगा डैशबोर्ड का, तो आप यहाँ पर डैशबोर्ड पर जाएंगे। अब आपसे कहा गया है कि आपको अकाउंट जो है वो आपका क्रिएट हो गया है, जानकारी आपकी मेल आईडी पर आपको सेंड कर दी गई है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो जानकारी मिली है आपके एप्लीकेशन नंबर की और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और एक कैप्चा कोड डालकर फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं।
लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपका देखिए यहाँ पर जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाता है। अगर आपको लॉगिन करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी इशू आ रहा है, तो फ्रेंड्स जो आपकी मेल आईडी है उस पर फ्रेंड्स आपको एक लिंक मिलता है क्लिक here का, जिस पे आप लॉगिन का आपको लिंक मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके भी लॉगिन कर सकते हैं अगर आप डायरेक्टली लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं उस कंडीशन में। अब यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है मोबाइल वेरिफिकेशन का, तो आपको यहाँ पर क्लिक करके आपके मोबाइल पर भी एक ओटीपी आएगी, उसके थ्रू आपके मोबाइल नंबर को भी आपको वेरीफाई यहाँ पर कर लेना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मोबाइल वेरीफाई होने के बाद अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो आप यहाँ पर एप्लीकेशन वाले लिंक पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद देखिए आपके जो स्टेप है जिसमें आपको ये फॉर्म कंप्लीट करना है। सबसे पहले पर्सनल डिटेल है, उसके बाद एग्जाम सेंटर है, क्वालिफिकेशन है, एडिशनल डिटेल है, आपकी इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और फाइनली आपको इसे सबमिट कर देना है। तो इस स्टेप में आप इस फॉर्म को कंप्लीट करने वाले हैं, तो क्लिक here to complete पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे अपने पोर्टल पर और यहाँ पर देखिए आपको पहचान का कोई भी आईडी प्रूफ सेलेक्ट करना है, उस आईडी का नंबर देना है, नेशनलिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। आपसे पूछा गया है राज्य या केंद्र शासित प्रदेश जहाँ से आपने बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण की है या फ्रेंड्स आप अपेयरिंग है, तो वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद कैटेगरी जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, एससी एसटी है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं, डायबिटिक कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर सकते हैं। प्लेस ऑफ रेजिडेंस, रूरल मतलब ग्रामीण, अर्बन मतलब शहरी, किस एरिया से आप बिलोंग करते हैं, परिवार की वार्षिक आय कितनी है वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या है वो आपको देना है। इसके अलावा जो आपकी स्कूली शिक्षा है उसका माध्यम कौन सा है वो आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, एग्री करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके क्वेश्चन पेपर मीडियम का। आप किस लैंग्वेज में अपना क्वेश्चन पेपर मीडियम चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। अब आप बी प्लानिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं, बी आर के लिए कर रहे हैं या बी बी टेक के लिए कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। मल्टीपल के लिए कर रहे हैं तो आप मल्टीपल भी पेपर यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेशन टू आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए गार्जियन का जो व्यवसाय है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। उनकी क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद मदर की क्वालिफिकेशन क्या है और मदर का ऑक्यूपेशन क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर इसमें से कोई भी एप्लीकेबल नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप सिंपली यहाँ पर अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। और उनकी जो क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है स्टेट वन जो कि आपके यहाँ पर होगा परीक्षा चयन का। तो आपका जो एग्जाम सेंटर है वो आपको चूज करना है। तो आपको जो स्टेट है वो ऑटोमेटिक जो आपने स्टार्टिंग में सेलेक्ट किया होगा वो आपको वहाँ पर ही वही एड्रेस आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको आपका देना है फ्रेंड्स एग्जाम सेंटर, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी एग्जाम सेंटर आप लेना चाहें चार सेंटर सेलेक्ट करने के ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद I agree करना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका आता है नेक्स्ट ऑप्शन क्वालिफिकेशन। सबसे पहले है टेंथ, टेंथ इक्विवेलेंट आप सेलेक्ट करेंगे, पास सेलेक्ट करेंगे, उत्तीर्ण होने का जो वर्ष है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। स्कूलिंग आपकी अर्बन में है, रूरल में है, वो आपको सेलेक्ट करना है। कॉलेज या स्कूल का टाइप किस तरह का है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। प्राइवेट है तो आप प्राइवेट सेलेक्ट कर लीजिए। क्वालिफाइंग एग्जाम स्टेट, कहाँ से आपने इसको पास किया है, किस स्टेट से, किस डिस्ट्रिक्ट से, वो आपको जानकारी देनी है। आपके बोर्ड का नाम क्या है तो आपको देखिए बोर्ड के नेम की यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपके टेंथ के मार्कशीट के अनुसार आपके स्कूल का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो मैं फ्रेंड्स यहाँ पर सिर्फ सैंपल के तौर पर लिख रहा हूँ, आपका जो स्कूल का नाम है पूरा नाम वो आप देंगे और उसका एड्रेस क्या है वो आपको यहाँ पर पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और आपके स्कूल का जो पिन कोड है जहाँ पर वो है वो आपको देना है। आपका टेंथ का रोल नंबर आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद आपका रिजल्ट मोड परसेंटेज है तो परसेंटेज, सीजीपीए है तो सीजीपीए। इसके बाद टोटल मार्क्स, मार्क्स ऑब्टेन ये आपको देना है। इसके बाद है टेन प्लस टू। अब टेन प्लस टू में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शंस मिलते हैं मल्टीपल। अब इसमें देखिए डिप्लोमा अगर आपके पास है कम से कम तीन साल की ड्यूरेशन का तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी आपने पब्लिक स्कूल बोर्ड या यूनिवर्सिटी से टेन प्लस टू सिस्टम के अंतर्गत आपने क्वालिफिकेशन की है। इसके अलावा फ्रेंड्स आउटसाइड इंडिया से की है, final examination of the two year course आपने किया है joint service wing of national defence academy का, तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और अगर आपने यहाँ पर टेन प्लस टू सिस्टम किया है सेंट्रल या स्टेट बोर्ड से नॉर्मली, तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। डिप्लोमा है तो आप डिप्लोमा भी सेलेक्ट करेंगे। अब पास आउट है तो पास सेलेक्ट कीजिए, अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपका अपेयरिंग का ऑप्शन आएगा 2024 का और उसके बाद आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। अब यहाँ पर आपका जो है और, और आपका जो ऑप्शन है आपके नंबर्स के वो ओपन नहीं होंगे क्योंकि आप अपेयरिंग है। अगर आप पास आउट है तो उस कंडीशन में आपको आपका रोल नंबर भी देना होगा, रिजल्ट मोड भी आपको देना होगा। सेम आपका फ्रेंड्स स्कूलिंग कहाँ पर हुआ है, आपका स्कूल या कॉलेज का प्रकार क्या है, आपका क्वालिफाइंग स्टेट कौन सा है, आपके फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जहां से आपने इसको पास किया है, स्कूल या बोर्ड का नाम क्या है, ये सब जानकारी आपको यहाँ पर बेसिक जानकारी आपको प्रोवाइड करनी होगी। अपेयरिंग है तो अपेयरिंग आप दीजिए, अगर आप पास आउट है तो आप पास आउट में अपनी सारी जानकारी को एंटर करने के बाद आप एग्री करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप जुड़वा भाई बहन हैं और आप दोनों ही आवेदन कर रहे हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली यहाँ पर नो कर देंगे। और उसके बाद आपको इस कैप्चा कोड को डालना है और उसके बाद एग्री करने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपके माता पिता या अभिभावक का जो आपका इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल नंबर है वो आपको देना होगा। यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट कीजिए, कंट्री कोड लीजिए, उनका मोबाइल नंबर दीजिए, मेल आईडी दीजिए और इसके बाद इस कैप्चा कोड को डालकर आप यहाँ पर गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके फादर या आपके गार्जियन के मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी भी आपको यहाँ पर वेरीफाई करनी होगी।
इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड का, जो कि आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। साइज आपको दिया गया है फोटो का 10 से 200 केबी और सिग्नेचर का 4 से 30 केबी। ये जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो फॉर्म है उसका फ्रेंड्स प्रीव्यू आपके सामने ओपन होता है। आप जानकारी को चेक कर लें। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है तो आप बैक जाकर सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपने अपना नाम, आपका mother name, mobile number, date of birth, gender, mail ID, centre, address और फादर नेम सब आपने चेक कर लिए हैं तो आप यहां से I agree कर सकते हैं और फाइनल सबमिट यहां से कर सकते हैं। फाइनल सबमिट होने के बाद आपकी देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। अब लास्ट स्टेप है फी पेमेंट का। पेमेंट करने के बाद ही आपका जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट होगा, तो आपको पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको बस वो पेमेंट गेटवे सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद जो पेमेंट गेटवे है इसमें आप कार्ड से, नेट बैंकिंग से, जो भी आप तरीके से पेमेंट यहाँ पर करना चाहें, आपको बस डाटा को यहाँ पर कंफर्म करना है। कार्ड की डिटेल्स को आपको फ्रेंड्स यहाँ पर फिल करना होगा और कार्ड डिटेल्स को फिल करने के बाद आप पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अपने पेमेंट को वेरीफाई कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप जो है JEE Main 2024 Session 2 का online form apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.